हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई यूटूब चैनल आज हम बात करेंगे एक मौसमी फल यानि के सिंगाडे की सिंगाडे खाने के कई फायदे हैं उसमें से मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ सिंगाडे खाने के 10 फायदे और 7 नुकसान मौसमी फल हमें कई तरह की बिमारीों से बचाने में मदद करते हैं वैसे ही सर्दियो के दिनों में एक खास फल पाया जाता है जो हमारे लिए बहुत ही फायदे मंद होता है ये फल काफी पोष्टिक तत्वो और विटामिन से भरपूर होता है त्रकोन आकार का ये फल स्वास लिए पोधे का फल है जो भारत में पाया जाता है इसकी टैंक जीलो तालावो और नदियों में इसकी खेती की जाती है यह काले और हरे रंग में बाजार में मिलता है इसका आटा भी बाजार में मिलता है इसका आटा बनाने के लिए सबसे पहले इसके बीज को सुखाया जाता तो चलिए जानते हैं सिंगाडा खाने के फायदे और नुकसान के बारे में पहला थाइराइड के लिए गुनकारी सिंगाडे में आयोडिन और मैगनीज प्रयापत मत्रा में पाये जाते हैं ये थाइराइड की समस्या में लाबधायक है इसमें मुझूद आयोडिन गले संबंदी रोगों से बचाता है। अगर आप थाइराइड के मरीज हैं तो आपके लिए सिंगाडे का सेवन फायदे मन साबित हो सकता है। दूसरा पेट की समस्या में लाबदायत। पेट की समस्या से राहत पाने के लिए सिंगाडे का सेवन कर सकते हैं। एक्सपर्ट के अनुसार सिंगाडे का आटा आतों के लिए काफी फायदे मन है। ये कबज की समस्या में कारगर साबित हो सकता है। और तीसरा डिहाइडरेशन की समस्या में फायदे मन। यह शरीर में पानी की कमी को दूर करता है अगर आप कम मात्रा में पानी पीते हैं तो इसका dehydration की समस्या हो सकती है ऐसे में आप इस फल का सेवन कर पानी की कमी को दूर कर सकते हैं हड्डियों और दातों के लिए लाबधायक सिंघाड़ा में केल्शियम प्रयाप्त मात्रा में पाया जाता है अगर आप इसका सेवन नियमित रूप से करते हैं तो यह हड्डियों और दातों को मजबूत करने में सहायक है पांचवा बालो के लिए फायदे मन सिंगाडे के सेवन से ना केवल स्वास्थे को फायदा मिलता है बलकि ये हमारे सौंद्रे के लिए भी उप्योगी है बालों के लिए सिंगाडे का सेवन लाब दायक है इसमें मोजूद तत्व बालों को खराब होने से रोकते हैं इसके सेवन से बालों में मजबूती आती है और उन्हें सही प्रकार से पोशन भी मिलता है चट्टा सिंगाडे के फायदे फटी एडियों के लिए आपको शायद इस बारे में जानकारी ना हो लेकिन एडियां फटने की शिकायस शरीर में मैगनीच की कमी के कारण होती है सिंघाडा एक ऐसा फल है जिसके पोशक तत्व में मैगनीच पाया जाता है इसलिए इस फल के सैवन से एड़िया फटने की समस्या नहीं होती है सिंघाडा खुजली में लाबदायक गर्मी के दिनों में कई लोगों को खाज खुजली की समस्या होती है सूखे सिंगाडे को गिस कर उसमें नीबू मिलाकर रोजाना दाद वाली जगे पर लगाने से खुजली से राहत मिलती है इसे लगाते वक्त कुछ सेकंड के लिए जलन होती है किन्तु बाद में ठंडक मिलती है और आठवा वजन कम करने में लाब धायक बजन गटाने की इच्छा रखने वालों के लिए भी सिंगाडा एक बहुत ही अच्छा फल है इसमें पोशक तत्वों की प्रयाप्त मात्रा होती है किन्तु केलोरी बैहत कम मात्रा में होती है 9. हड्यों को मजबूत बनाने में लाब धायक इसमें केल्शियम की भरपूर मात्रा पाई जाती है इसलिए इसका सैवन करने से हड्डियां और दात दोनों मजबूत होते हैं ये शारिरिक कमजोरी को भी दूर करता है और दसवा फायदा तवचा के लिए फायदे मंद है उबले हुए सिंघाडे आपके शरीर को naturally detox करने में मदद करते हैं ये आपके शरीर और रक्त में मौझूद गंदगी हानी कारक परधार्त और toxins को बाहर निकालते हैं ये आपके खून को साफ करने में भी मदद करते हैं जिससे यह है तवचा की कई समस्याओ जैसे कील, मुहासे, दाग, धब्बे, आदी, दूर करने और आपको साफ दमक्ती तवचा पाने में मदद करते हैं सिंघाडे खाने के नुकसान जैसे सिंघाडे खाने के फायदे हैं, वैसे ही सिंघाडे को अधिक मात्रा में सैवन करने से नुकसान भी हैं तो पहला नुकसान यह है कि जो लोग हर दिन तीन से ज़्यादा सिंघाडे खाते हैं, उन पाचन तंत्र पर बुरा असर पड़ता है नमबर दो, जो लोग आतों में सूजन, पेट में दर्द या कब जी जेसी दिक्कतों से जूज रहे हों, उन्हें भूल कर भी सिंघाडों का सेवन नहीं करना चाहिए और नमबर थ्री है, कुछ लोग सिंघाडा खाने के बाद पानी पी लेते हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए वरना खासी की दिक्कत बढ़ सकती है, सिंघाडे की तासी ठंडी मानी जाती है और चौथा, कुछ लोगों को पानी के फलों से एलर्जी होती है, और इस वज़े से उन्हें सिंघाडों का सेवन नहीं करना चाहिए पांचवा नमबर है, कुछ लोगों को उबले हुए सिंघाडे बहुत ज्यादा पसंद होते हैं, लेकिन उबले सिंघाडे बहुत ज्यादा नहीं खाने चाहिए क्यूंकि उबालने के बाद उनके पोशक तत्व नश्ट हो जाते हैं और छे नमबर प्रेगनिंसी के दोरान वैसे तो सिंघाडा खाने से फायदा होता है, लेकिन अधिक सेवन से पेट दर्द सूजन की परिशानी हो सकती है साथ नमबर जो लोग बहुत अधिक सिंघाडा खाते हैं, उनके गले में दर्द, खराश की दिक्कत हो सकती है, इसकी तासीर ठंडी होती है, इसे सीमित मातरा में ही खाना चाहिए वीडियो में बताए गई जानकारी सामन्य जानकारी पर आधारित है, किसी भी बीमारी से पीडित होने पर अपने डॉक्टर से सलहा लेकर ये नियम अपनाए आज की वीडियो में बस इतना ही, आज की जानकारी आपको कैसी लगी, कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा, अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो, तो प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट करिएगा, और अपने फैमिली फ्रैंस के साथ जरूर शेयर करें, ऐसे ही इनफॉर्मिशन वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सस्क्राइब जरूर करें, थैंक्स फॉर वाचिंग,